Hello everyone, welcome to Genique education. Dear, last class में हम डिस्कस कर रहे थे डिजाइन ऑफ प्लेट गर्डर। तो डिजाइन ऑफ प्लेट गर्डर में डियर हमने ये देखा था कि ये किस तरीके से आपके स्ट्रक्चर में यूज हो रहा था, किस टाइप की लोडिंग के लिए। तो बिल्कुल बेस वेस हमने बना दिया था, एकदम से बेसिक हो चुका था। अब बेसिक से हम क्या करने वाले हैं, नेक्स्ट स्टेप आगे चलने वाले हैं। नेक्स्ट स्टेप थोड़ा सा ऊपर होगा उसके, और ऊपर से क्या चलेंगे, सुपर हाई लेवल पे बिल्कुल एकदम। तो ओके डियर, तो चलिए क्लास के लिंक को आप शेयर कर दीजिए जल्दी जल्दी, जहां भी आपके सिविल के फ्रेंड्स हैं, WhatsApp, Facebook, Instagram, various type के सोशल मीडिया जो भी जहां पे आप यूज करते हो वहां से आप अपने फ्रेंड्स को अपने ग्रुप में शेयर कर दो, जिससे कि हमारे ज्यादा से ज्यादा स्टूडेंट्स इस सेशन का एंजॉय कर पाए। और जब आपने सेशन, सेशन को शेयर कर दिया है तो लगे हाथ क्या करिए, लाइक भी कर दीजिए। एंड जो हमारे नए बच्चे जुड़ रहे हैं इस चैनल से, genique education civil and mechanical से, वो क्या करें, चैनल को सब्सक्राइब कर ले एंड बेल आइकॉन दबा ले, जिससे कि उनको proper notification time to time मिलती रहे, क्लास के अकॉर्डिंग अपडेट रहे। तो चलिए डियर, आज की क्लास हम स्टार्ट करते हैं यहीं से, और यहीं से क्लास की स्टार्टअप करते हैं। पिछले क्लास में डियर हमने ये देखा था कि पिछले क्लास में प्लेट गर्डर किस तरीके से यूज किया था। तो पिछले क्लास में डियर हमने ये देखा था कि जो हमारी नॉर्मल बीम थी, जो हमने सिक्स चैप्टर में डिजाइन किया था बीम, डिजाइन ऑफ बीम में, तो डिजाइन ऑफ बीम में डियर हमने ये देखा था कि जो लोडिंग आ रही थी उसको इजिली, जैसे ये बीम है, हॉरिजॉन्टल मेंबर है, और इस पे किस टाइप की लोडिंग आती है, ट्रांसवर्स। ट्रांसवर्स लोड मतलब पॉइंट लोड हो गया आपका, यूडीएल यूबीएल कुछ टाइप का लोड हो गया इसके ऊपर आने का। ट्रांसवर्स का मतलब होता है कि इसके ऊपर, ना कि एक्सिस। अगर एक्सिस पे आपका जाने लगा, एक्सिस पे लगने लगा, एक्सिस के थ्रू ऐसे अगर लगने लगा तो ये कंप्रेशन हो गया, एक्सियल कंप्रेशन। अगर यही इस टाइप के इधर से इधर जाने लगा तो क्या हो जाएगा, एक्सियल टेंशन। तो हमें क्या करना है, ट्रांसवर्स लोडिंग के बारे में बात करनी है। तो इससे क्या हो रहा था डियर कि अगर लोडिंग बियर कर पा रही सेफली तो बीम शेप थी, अगर नहीं कर पा रही थी, फेल्ड हो जा रही थी, तो क्या था कि हम हमको जब लोडिंग आ रही है तो उस लोडिंग को बियर कराने के लिए एरिया की जरूरत होती है। तो एरिया जो हुआ हमारा, एरिया को इंक्रीज कर दिया। जैसे ही डियर हमने एरिया को इंक्रीज किया और उसी टाइप का एक और सेक्शन लाके हमने लगा दिया, एरिया इंक्रीज हो गई, लोड कैरिंग कैपेसिटी भी इंक्रीज हो गई। तो हमारा सिस्टम क्या हुआ, हमारा सेक्शन सेफ वे में आ गया। अब यही देखा मैंने कि बिल्टअप बीम भी वहां काम नहीं कर पा रहा है, तो उसके लिए डियर हमने देखा कि एक और हम मेंबर लेकर आए जिसका नाम प्लेट गर्डर रखा। ये हैवी टाइप की loading, heavy loading and large span में। अब लोड हैवी है तो उसको डिस्ट्रीब्यूट कराने के लिए एरिया भी तो लार्ज चाहिए आपको। जब एरिया लार्ज चाहिए तो हमने क्या बोला कि अब इसका नाम रख दो, तुम क्या रख दो, प्लेट गर्डर।
प्लेट गर्डर, तो उसका नाम प्लेट गर्डर पड़ गया। अब उसी के बारे में हमने बेस देख लिया था कि किस कंडीशन में आपको होना चाहिए। तो जेड रिक्वायर्ड आपका क्या होना चाहिए, लेस होना चाहिए, ना कि ग्रेटर। अगर ग्रेटर हो गया available Z section modulus available से, तो क्या हो जाएगा आपका, फेल्ड हो जाएगा स्ट्रक्चर। तो अब चलिए आगे देखते हैं कि जब स्ट्रक्चर फेल्ड हो रही है तो कैसे इसको सेफ बनाया जाए, कैसे इसको सेफ बनाया जाए। तो हम STIFFNERS की बात करेंगे। STIFFNERS क्या होते हैं डियर, कि ये, ये हमारा कोई प्लेट है, यहाँ आप समझिए अपने अस्त्र शस्त्र ले लें यहाँ से। अब यहाँ देखते हैं कि ये कोई एक प्लेट है हमारा, क्या है डियर, ये हमारा एक कोई फ्लैट प्लेट है। अब इस फ्लैट प्लेट पे डियर हमने क्या किया कि इस तरीके से लोडिंग लगाना शुरू किया। जब इस तरीके से डियर हमने लोडिंग लगाना शुरू किया तो क्या हुआ कि ये इधर बेंड करने लगा, ये इधर बकल करने लगा, स्लोप हो गया, झुकाव हो गया। लोडिंग जैसे ही इंक्रीज हुई तो ये जो हमारा प्लेट, प्लेट सेक्शन के लिए प्लेट है, इस पे लोडिंग लगाया, लोडिंग से झुकने लगी ऐसे। जब झुकाव हो गया, इसमें फेल्ड हो गया, बकलिंग हो गया, तो अब इसी को हमको करना है कि ये किस एक्सिस के अबाउट हो रही है, ये, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस, ये दिख रहा है ना हॉरिजॉन्टल एक्सिस, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट ये बेंड हो रही है ऐसे, ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस है। जब हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे क्या किया हमने कि ऐसे वर्टिकल, वर्टिकल एक मेंबर को प्रोवाइड कर दिया, वर्टिकल टाइप के मेंबर को ऐसे हमने प्रोवाइड किया, I section का मेंबर ऐसे हमने प्रोवाइड कर दिया। तो अब देखिए हम लोडिंग लगा रहे हैं तो ये जा रहा है, जा रहा है, ये रोक ले रहा है पूरा। I section क्यों डिजाइन, हमने यहाँ पे, अ, ये, अ, क्या नाम है, एंगल सेक्शन क्यों यूज किया? एंगल सेक्शन की क्या होती है, रिजिडिटी ज्यादा होती है, जिससे कि ये फ्लेक्सिबिलिटी को कम करती है, फ्लेक्सिबिलिटी को कम करती है। तो इसीलिए हम I section बहुत सोच समझ के यहाँ पे आपको एंगल सेक्शन प्रोवाइड किया गया है। तो यहाँ आप देखिए, तो इसके लिए क्या करेंगे डियर कि आपकी जो लेमडा होती है, स्लेंडरनेस रेशियो, वो कितनी होनी चाहिए डियर आपका? अगर आपका 85 से कम है लेमडा की वैल्यू, लेमडा क्या होती है आपकी, लेमडा जो होता है आपका वो होता है एल इफेक्टिव अपॉन क्या होता है आर मिनिमम। तो यहाँ पे जब डिजाइन प्रोसेस में लेंगे डियर, आरसीसी में आपने पढ़ा होगा कि लेमडा की वैल्यू जो होती है वो clear depth, clear depth upon में क्या होती है, thickness, clear depth and thickness. Thickness आपके वेब की थिकनेस ले जाती है, क्योंकि यहाँ पे डियर हमने बोला था बात शियर की हो रही है, बात शियर की हो रही है। तो शियर के लिए जब शियर स्ट्रेस, अ, शियर स्ट्रेस होता है तो शियर स्ट्रेस को कौन टैकल करता है, कौन टैकल करता है, वो वेब भी टैकल करता है ना। एंड बेंडिंग को कौन टैकल करता है, बेंडिंग को वियर कराता है, उस वियर के, वियरिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है फ्लैंज आपका, क्या होता है डियर, फ्लैंज। तो यहाँ से डियर हमने देखा कि अगर ये वाई वाई एक्सिस के अबाउट हो रहा है तो हम क्या करेंगे, अगर वर्टिकल एक्सिस के अबाउट फेलियरिंग हो रही है तो हॉरिजॉन्टल हम स्टिफनर्स लगाएंगे, अगर हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट हो रही है ऐसे। अब ये क्या हो रहा है कि आपका, जैसे मैंने यहाँ पे लोडिंग लगाया, यहाँ पे मैंने लोडिंग लगाया और लोडिंग लगाया तो देखा डियर कि ये इस तरीके से बेंड हो रही है, ये इस तरीके से ऐसे बेंड हो जाती है। किस एक्सिस के अबाउट बेंड हो रही है डियर, यहाँ पे हमने देखा कि ये आपकी वाई वाई एक्सिस के, वाई वाई एक्सिस के अबाउट बेंड हो रही है। तो हमने क्या किया, वाई वाई एक्सिस के अबाउट जब बेंड हो रही है तो यहाँ पे हमने क्या किया कि इसे हॉरिजॉन्टल हमने स्टिफनेस लगा दिया, अब होगा ही नहीं। अगर यही आपका क्या हो रहा है कि एक्स एक्स एक्सिस के अबाउट आपका बेंड हो रहा है तो हमने क्या किया, यहाँ पे एक्स एक्सिस के अबाउट हो रहा है तो वाई वाई एक्सिस लगा दिया। अगर आपका इसके एक्सिस के अबाउट बेंड हो रहा है तो हमने क्या किया, यहाँ पे ऐसे लगा दिया, इसको अपोजिट डायरेक्शन में लगा दिया, ठीक। तो ऐसे ही करना है। इसमें देखेंगे बियरिंग भी होता है, एंड भी होता है, और क्या होता है आपका, और आपका इंटरमीडिएट स्टिफनर्स भी होते हैं। तो स्टिफनर्स डियर बहुत ध्यान से रखना, आपके एग्जाम में आते हैं क्वेश्चन, और आपका प्रीवियस ईयर उठा के देख लीजिए। I hope आप लगाना शुरू कर दिए हो, वहां से डियर आपको पता चलेगा कि नंबर ऑफ क्वेश्चन कितनी मात्रा में आ रहे हैं आपके और कितना ये स्टिफनर्स इंपॉर्टेंट है आपको। प्लेट गर्डर मत पढ़िए, कोई जरूरत नहीं है, क्वेश्चन बहुत कम आते हैं, रेयर ही पूछे जाते हैं कभी, लेकिन स्टिफनर्स आपके बहुत ही, क्योंकि प्लेट गर्डर को बचाने के लिए, सही से रखने के लिए कौन जान है उसकी, उसकी पूरी स्टिफनर्स जान होती है प्लेट गर्डर की, इसीलिए स्टिफनर से क्वेश्चन बनते हैं। तो आइए डियर, यहाँ पे हम एक डायग्राम बनाते हैं, I section लेते हैं, वहां से स्टिफनर किस तरीके से प्रोवाइड किया जाता है ये चीज हम डिस्कस करते हैं। तो यहाँ पे डियर हमने देखा, यहाँ पे, यहाँ पे देखा ये कि हमने एक I section लिया इस तरीके से, हमने क्या किया डियर, यहाँ पे, यहाँ एक हमने इस तरीके से ये लिया, एक हमने फ्लैंज लिया यहाँ पे डियर, क्या लिया डियर, फ्लैंज, ये हमारा फ्लैंज हो गया। अब हमने क्या किया कि यहाँ पे एक वेब लिया, फ्लैंज लिया यहाँ, और यहाँ एक वेब लिया, इस तरीके से हमने वेब ले लिया। जब वेब ले लिया यहाँ पे डियर, ये वेब हो गया हमारा, ये फ्लैंज हो गया। अब वेब जब ले लिया यहाँ डियर तो देखा यहाँ हमने एक फ्लैंज ले लिया, दूसरा फ्लैंज ले लिया। अब ये फ्लैंज कनेक्टेड नहीं है एक दूसरे से, ये फ्लैंज कनेक्टेड नहीं है एक दूसरे से। जब कनेक्टेड नहीं है तो लोड, लोड यहाँ वियर होगा ही नहीं, कुछ होगा ही नहीं यहाँ पे। जब कनेक्टेड होंगे तब तो लोड वियर होगा, कनेक्टेड होगा तब तो लोड वियर होगा। और ये जो डिस्टेंस छोड़ी गई है यहाँ पे, ये डिस्टेंस, ये कितनी है डियर, यहाँ के डिस्टेंस ये है आपका five M M, five M M. क्यों छोड़ा गया है डियर ये यहाँ पे फाइव एम एम? क्योंकि फाइव एम एम, क्योंकि डियर यहाँ पे देखा जाता है कि जब हम ऐसे इस पे लोडिंग लगाएँगे, ऐसे इस तरीके से हमने लोडिंग लगाया है यहाँ पे, तो देखा डियर यहाँ लोडिंग लगाया या पी लोडिंग लगा दिया, तो ये पी जो है कंप्रेस लोडिंग हो रही है एक्सियल के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे जब हम डायरेक्ट इसके कांटेक्ट में ला देंगे तो क्या हो जाएगा, हमने बताया था ना डियर आपको कि बियरिंग स्ट्रेस जनरेट होता है किससे, due to axial compression, due to axial compression. Axial compression के अकॉर्डिंग क्या होता है, बियरिंग स्ट्रेस जनरेट होता है। कहाँ जनरेट होता है आपका, एट कॉन्टेक्ट एरिया। तो ये कॉन्टेक्ट एरिया कॉर्नर बन रहा है ना आपका, कॉन्टेक्ट एरिया डायरेक्ट कॉन्टेक्ट में आ रहा है, इससे आपका क्या हो रहा है, इससे आपकी स्ट्रेस, बियरिंग स्ट्रेस जनरेट हो रही है। जब बियरिंग स्ट्रेस जनरेट हो रही है तो क्या कर दे रहा है आपका, ये बकलिंग कर दे रहा है। कहाँ, सपोर्ट के नियरेस्ट में। बकलिंग क्या होता है डियर, हमने आपको बताया था कि ये कोई मेंबर है, ये कोई मेंबर है, अब इस मेंबर पे मैंने जैसे ही लोड लगाया तो इस लोड को ग्रेजुअली हमने बढ़ाना शुरू कर दिया, इंक्रीज करना शुरू कर दिया। जब लोड को हमने इंक्रीज करना शुरू कर दिया तो डियर यहाँ देखा हमने कि एक स्पेसिफिक लोड आया, अब उस स्पेसिफिक लोड के आगे जैसे ही बढ़ाया सपोर्ट के पास में, जो सपोर्ट है हमारा, ऐसे सपोर्ट है, सपोर्ट के पास में एकदम नियरेस्ट में और शॉर्ट लेंथ में डिफ्लेक्शन हो गया, डिफ्लेक्शन हो गया। तो जो डिफ्लेक्शन हुआ जितने डिस्टेंस में, वो कौन सी डिस्टेंस हो गई आपकी, क्रिपलिंग। क्या बोला जाता है डियर, क्रिपलिंग। तो इसी क्रिपलिंग से बचने के लिए कि ये डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए, किससे, सपोर्ट के पास में, इसको थोड़ा गैप दे के बनाए तो क्या होगा कि लार्ज एरिया हो जाएगा, यहाँ कम एरिया है तो पंचिंग होने के चांसेस ज्यादा हैं। जब इसकी एरिया हम बढ़ा देंगे, इधर से होकर आएगा स्ट्रेस, तो वियर आपका क्या इजिली वियर कर पाएगा। तो यहाँ से डियर हमने क्या किया कि एक एंगल सेक्शन लगा दिया। क्या किया डियर, यहाँ पे हमने ऐसे एक एंगल सेक्शन यहाँ पे हमने लगा दिया, एंगल सेक्शन इस तरीके से यहाँ, यहाँ पे एंगल सेक्शन लगा दिया। जब डियर एंगल सेक्शन लगा दिया हमने, यहाँ देखा ऐसे ये एंगल सेक्शन लग गया, ये वन इधर साइड और एक इधर साइड। अब ऐसे ही डियर हमको क्या करना है कि इधर से भी एंगल सेक्शन लगा देना है। जब इधर से भी एंगल सेक्शन लगा दिया डियर हमने, यहाँ देखा इधर भी लगा दिया और इधर भी लगा दिया। जब यहाँ भी लगा दिया तो देखा डियर यहाँ की जब दूसरे वाले फ्लैंज में भी हमने लगाना शुरू कर दिया, जब दूसरे वाले फ्लैंज में भी लगाना शुरू कर दिया तो ये एंगल सेक्शन आपका लग गया। जब एंगल, ये क्या है डियर आपका, एंगल सेक्शन, एंगल सेक्शन।
और ये क्या है डियर, ये है फ्लैंज, फ्लैंज, ओके। तो यहाँ से लगाना शुरू किया। अब इसको क्या किया डियर, हमने रिविट से बाँध दिया। यहाँ पे हमने एक रिविट लगा दिया, एक रिविट यहाँ पे लगाया, इस तरीके से रिविट या बोल्ट कुछ भी, और यहाँ पे, यहाँ पे हमने लगा दिया एक रिविट, यहाँ रिविट लगा दिया, और एक हमने क्या किया, यहाँ पे रिविट लगाया इसको बांधने के लिए। इस तरीके से रिविट से हमने क्या किया, इसको बाँध दिया। यही जस्ट सेम यहाँ भी करेंगे हम, इधर, इधर से भी यही करेंगे, यहाँ भी लगाया हमने रिविट, यहाँ भी लगाया, ऐसे इसको ऐसे बाँध दिया यहाँ, और इधर भी लगा देते हैं एंड पे, क्योंकि जब अगर रिविट हम नहीं लगाएँगे तो इसका कनेक्शन दिया ही नहीं जाएगा। जब कनेक्शन डियर नहीं होगा तो ये, अ, असेंबल नहीं होगा, जब असेंबल नहीं होगा तो लोड को ये वियर करने के काबिल नहीं है, नहीं है, ओके। तो यहाँ देखा हमने डियर कि इस तरीके से हमारा क्या होता है, स्ट्रेस डिस्ट्रीब्यूट होता है। अब जो ये डिस्टेंस बची, जब ये डिस्टेंस बची हमारी, ये कौन सा डिस्टेंस है, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, यहाँ से यहाँ तक की डिस्टेंस, ये डी वन है। ये कौन सा डिस्टेंस है डियर, डी वन है। और ये कौन सा डिस्टेंस है, ये, ये थिकनेस क्या है, thickness of web, thickness of web, और ये है वेब, ये वेब है। और ये डी वन क्या है डियर आपका, ये clear, clear depth, clear depth of web, of web, clear depth of web, ये है हमारा, ठीक। तो यहाँ देखा डियर हमने कि क्लियर डेप्थ ऑफ वेब है। तो यहाँ देखा हमने कि और ये क्या है, यहाँ से यहाँ तक क्या है, इसको ब्लू से करिए, यहाँ से ये, ये क्या है, ये D W, depth of web, depth of web. और ये क्या है डियर, यहाँ से यहाँ तक का, ये है बी, विड्थ, ये बी एफ है, विड्थ ऑफ फ्लैंज। ये क्या है डियर, ये है क्या है, depth of flange, depth of flange. तो इस तरीके से हमने इधर भी ऊपर भी ऐसे ही होगा, नीचे भी ऐसे ही होगा। यहाँ से यहाँ तक का क्या है ये डियर, ये है डेप्थ ऑफ फ्लैंज। ये क्या है डियर, यहाँ से ये width of flange, width of flange, ऐसे है। तो यहाँ से भी है, वहाँ से भी, दोनों ऊपर नीचे दिख रहा है आपको। और हमने देखा डियर ये फ्लैंज है, फ्लैंज, ठीक, ये एंगल है, हमने लिख रखा है, आपको पता है, ये वेब है। अब यहाँ देखिए कि ये वर्किंग कैसे करती है, किस पे डिपेंड करती है। तो हमने डियर यहाँ से लोड लगाना शुरू किया तो ये डायरेक्ट कांटेक्ट में ना आए, इसके लिए हमने फाइव एम एम गैप छोड़ दिया। गैप क्यों छोड़ा डियर, हमने क्रिपलिंग से बचने के लिए गैप छोड़ दिया, क्रिपलिंग से। तो अब डियर क्या हो रहा है कि जो हमारी लोडिंग आ रही है वो किस तरीके से आ रही है, यहाँ से आई लोडिंग, इधर आई, अब इधर से एंगल सेक्शन से होते हुए एरिया बढ़ गया, दोनों तरफ डिस्ट्रीब्यूट हो गया, एंगल सेक्शन से होते हुए आपकी कहाँ आई, दूसरे वेब से होते हुए दूसरे एंगल सेक्शन पे, ऐसे एरिया लार्ज हो गया, लार्ज एरिया से लार्ज एरिया, फिर यहाँ आपका जो भी सॉइल हो 30 डिग्री पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया, 30 डिग्री पे डिस्ट्रीब्यूट हो गया। तो हम देखेंगे डियर कि वेब क्रिपलिंग के लिए हमने 30 डिग्री पर, अ, क्या किया था, 30 डिग्री पे लोड को डिस्ट्रीब्यूट कराया था। ये हमने डिजाइन किया था किसमें, वेब क्रिपलिंग में, बी, उसमें वेब क्रिपलिंग के डिजाइन हमने किस किया, डिजाइन ऑफ बीम में। तो यहाँ पे डियर हमने ये देखा कि ये हमारा क्लियर डेप्थ है, क्लियर डेप्थ ऑफ वेब, ये क्या है, डेप्थ ऑफ फ्लैंज। अब ये किस पे डिपेंड करेगा आपका, ये जो हमारा है आपका ये, अ, STIFFNERS, STIFFNERS किस पे डिपेंड करता है, तो स्टिफनर की स्ट्रेंथ जो होती है या मेंबर की जो स्ट्रेंथ होती है वो किस पे डिपेंड करती है, वो लेमडा पे डिपेंड करती है। क्या डिपेंड करती है, लेमडा पे। तो लेमडा क्या है डियर, यहाँ पे लेमडा जो है आप हमारा स्लेंडरनेस रेशियो, स्लेंडरनेस रेशियो, तो स्लेंडरनेस रेशियो है लेमडा हमारा। अब यहाँ लेमडा इक्वल टू हम देखते थे कि नॉर्मल वे में जो हमारा होता था, क्या होता था नॉर्मल वे में, नॉर्मल में देखा था, सोम में पढ़ा था, तो L effective upon R minimum, यही होता था लेमडा आर मिनिमम। अब हम ये करें कि हम डिजाइन कर रहे हैं, तो जब बीम के डिजाइन करेंगे डियर, तो यहाँ देखेंगे लेमडा इक्वल टू जो हमारा होता है क्या होता है, डी वन जो हमारी क्लियर डेप्थ है, ये डेप्थ एल इफेक्टिव की जगह ये डेप्थ डी वन हो गया। और ये डी वन क्या हो रहा है कि कितनी इसकी विड्थ है, ये आर मिनिमम आपका आर मोमेंट ऑफ इनर्शिया क्या होता है, आर मिनिमम आपका क्या होता था कि आपका ये होता था अंडर रूट में I minimum, I minimum upon E, यही होता था ना आपका आर मिनिमम। तो जब ये होता था आर मिनिमम तो किस पे होता था, ये मिनिमम एक्सिस पे होती थी। तो यहाँ पे हमने मिनिमम एक्सिस कौन सी ली, टी डब्ल्यू, टी डब्ल्यू। तो इसकी वैल्यू यही देखेंगे कितनी कम हो किससे ज्यादा, तो कौन सा हम स्टिफनर्स प्रोवाइड करेंगे। तो आइए यहाँ देखते हैं डियर, हम फर्स्ट पॉइंट नोट करिए, ये बहुत ही ज्यादा ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, एकदम नोट कर लीजिए, जितना स्टार लगाना हो उतना स्टार लगा लीजिए आप यहाँ। तो आप फर्स्ट पॉइंट नोट करिए डियर, यहाँ पे स्टार के साथ पूरा स्टार लगा लीजिए, 5 स्टार लगा लीजिए, हर बार पूछा गया है ये, हर बार पूछा गया। तो यहाँ डियर हमने देखा कि D one upon T W, D one upon T W क्या है डियर, यहाँ स्लेंडरनेस रेशियो लेमडा, इसकी वैल्यू जो होगी कितनी होगी, इसकी वैल्यू जो होगी क्या होगी कि ये जो है 85 एम एम से कम हो, 85 एम एम से कम हो। जब, अ, इसका रेशियो जो हमारा स्लेंडरनेस रेशियो है वो क्या है, 85 से कम है, तो क्या होगा यहाँ पे, नो नीड स्टिफनर्स। क्या है यहाँ पे, यहाँ लिखिए रेड से लिखिए डियर यहाँ पे कि no needs of stiffeners, no need of stiffener, stiffener, कोई नीड नहीं है स्टिफनर्स की। ओके, यहाँ नो नीड ऑफ स्टिफनर्स, कोई नीड ही नहीं है स्टिफनर्स देने की, ये सिंगल में मतलब काम करे जा रहा है। अगर यही वैल्यू आपकी कितनी हो जाती है डियर, यही वैल्यू सेकंड में नोट करिए आप, सेकंड, सेकंड में ये करिए कि D one upon T W कितना हो जा रहा है डियर, ये, ये 85 से बड़ा हो जा रहा है, ग्रेटर हो जा रहा है 85 से। तो 85 क्या होता है आपका, 85 D one upon T W का रेशियो 85। ओके, तो ये बड़ा हो जा रहा है तो क्या हो जा रहा है यहाँ पे कि वर्टिकल स्टिफनर्स प्रोवाइड की जरूरत है। क्या है dear, vertical, vertical stiffener, stiffener, vertical stiffeners की जरूरत है। और कहाँ पे जरूरत है डियर, इसका, इसका किस एक्सिस के अबाउट लगाएँगे, तो यहाँ पे लिखिए डियर, यहाँ पे कि ये लगाएँगे किस एक्सिस के अबाउट, तो ये हम लगा रहे हैं हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट, हॉरिजॉन्टल एक्सिस, एक्सिस यहाँ अबाउट लिख लेते हैं, about horizontal axis. Okay dear, तो यहाँ देखा हमने कि, अ, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट जो हो रहा है हमारा क्या हो रहा है, यहाँ पे हम लगा रहे हैं किसको, वर्टिकल स्टिफनर्स को हम यहाँ पे लगा रहे हैं। तो अब देखा यहाँ डियर कि कैसे ये हुआ, तो हमने ये क्या किया कि ये जो हमारा प्लेट, प्लेट गर्डर है, ये, ये प्लेट गर्डर है। अब हमने कहा कि वर्टिकल स्टिफनर्स प्रोवाइड कर रहे हैं, क्या कर रहे हैं डियर, वर्टिकल स्टिफनर्स। जब वर्टिकल स्टिफनर्स प्रोवाइड कर रहे हैं तो यहाँ लोड लगाया तो ये इस तरीके से बेंड होना शुरू हुआ, इस तरीके से। कैसे, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट बेंड हो रही है, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट, हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट बेंड हो रही है डियर। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, वर्टिकल स्टिफनर्स प्रोवाइड देंगे इसको झुकने से रोकने के लिए, ऐसे। तो ये लगा दिया हमने, तो रिजिड हो गया, फ्लेक्सिबिलिटी इसकी रिमूव हो, मतलब कम हो गई, लेस हो गई। तो यहाँ पे क्या हुआ आपका कि ये हॉरिजॉन्टल एक्सिस के अबाउट हो गया। और यहीं पे डियर हमने देखा, थर्ड देखा यहाँ पे, थर्ड, थर्ड नोट करिए यहाँ पे D one upon T W, D one upon T W अगर ग्रेटर हो जाता है किससे, 200 से, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा डियर, यहाँ 200 हो जाता है। तो यहाँ पे देखेंगे कि यहाँ हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स की होगी, you horizontal, horizontal stiffener, stiffener. तो हॉरिजॉन्टल स्टिफनर्स डियर कहाँ प्रोवाइड होगी, ये किस तरीके से प्रोवाइड होगी, तो ये क्या बोला हमने कि about, about vertical axis, vertical axis, about vertical axis, vertical axis के अबाउट होगा। ओके डियर, तो यहाँ देखेंगे कि हम यहाँ पे फोर्स देख रहे हैं डियर, यहाँ पे D one upon T W, ये किससे बड़ा हो जा रहा है, 250 से। 250 से जब बड़ा हो रहा है डियर, तो यहाँ देखा हमने 250 से ये बड़ा हो गया, तो क्या हो गया यहाँ पे, कौन सा STIFFNERS प्रोवाइड करने की जरूरत है, वर्टिकल भी हो गया, हॉरिजॉन्टल, एडिशनल STIFFNERS की जरूरत होगी। किसकी डियर, एडिशनल, एडिशनल स्टिफनर, तो एडिशनल STIFFNERS की जरूरत होगी। तो यहाँ डियर किसके अबाउट लगाएँगे हम यहाँ पे, तो हॉरिजॉन्टल एक्सिस, यहाँ देखेंगे हम हॉरिजॉन्टल, यहाँ अबाउट न्यूट्रल एक्सिस, यहाँ लिख लीजिए न्यूट्रल एक्सिस, ठीक। तो horizontal, horizontal and vertical, and vertical stiffener, vertical stiffener, vertical stiffener किसके अबाउट डियर, तो about, about neutral axis, neutral axis. और ये न्यूट्रल एक्सिस से कौन से जोन में प्रोवाइड होगा, अबाउट न्यूट्रल एक्सिस कौन से जोन में, तो ये आपका हो जाएगा किस जोन में, ये हो जाएगा आपका, जैसे ये प्लेट है, अब ये प्लेट के अकॉर्डिंग यहाँ पे है, तो जब हमने एडिशनल प्रोवाइड किया तो ये कैसे बेंड हो रही है, न्यूट्रल एक्सिस की, तो न्यूट्रल एक्सिस के अकॉर्डिंग ऐसे बेंड हो रही है, ये हाफ पे न्यूट्रल एक्सिस, तो न्यूट्रल एक्सिस के जो ऊपर आ रहा है वो कंप्रेशन जोन हो रहा है, न्यूट्रल एक्सिस के जो नीचे जा रहा है वो टेंशन जोन हो रहा है। न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर कंप्रेशन जोन, न्यूट्रल एक्सिस के नीचे टेंशन जोन। तो न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर वाले जोन में क्या ऐसे हम हॉरिजॉन्टल STIFFNERS कहाँ लगा दे, ऐसे यहाँ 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 कहाँ लगाए, ये भी तो होना चाहिए ना मेन, कहाँ लगाए। तो इसको देखा मैंने कि हॉरिजॉन्टल एक्सिस ये है मेरी, मतलब न्यूट्रल एक्सिस ये है, अब न्यूट्रल एक्सिस के ऊपर लगा दो, कौन से जोन में, कंप्रेशन जोन में। क्यों? क्योंकि कंप्रेसिव फोर्स आ रहा है, कंप्रेसिव फोर्स को वियर कराने के लिए कंप्रेशन में हम इसको स्ट्रांग बना रहे हैं। ओके, तो ये आपको समझ में आया यहाँ पे कि डी वन टी डब्ल्यू इतना होना चाहिए। अगर यही, अगर यही 5 पॉइंट लिखिए डियर यहाँ पे, five T D one upon T W क्या होना चाहिए, ग्रेटर हो जाए किससे, 400 से। तो क्या हो जाएगा डियर यहाँ पे आपका रीडिजाइन, क्या हो जाएगा, रीडिजाइन।
रीडिजाइन। तो रीडिजाइन डियर ये हो जाएगा। तो रीडिजाइन के लिए हमको क्या करना पड़ेगा कि हमको फिर से डिजाइन करें, क्या कर देंगे, डेप्थ चेंज करके फिर से डिजाइन कर देंगे। और नहीं तो एक जुगाड़ है आपका कि जो आपकी ये इसकी वेब की जो थिकनेस है, वेब की थिकनेस को बढ़ा दिया जाए। जब वेब की थिकनेस का आप बढ़ाओगे तो डी वन डेप्थ जो है वो कम होगी। ये, ये जो डेप्थ है, ये जो डेप्थ है क्लियर डेप्थ, अगर टी डब्ल्यू थिकनेस बढ़ाओगे तो आप डी वन की वैल्यू कम होगी ना, तो जब कम होगी तो लोड वियर मतलब कि लोडिंग वियर करने की क्षमता ज्यादा हो जाएगी, क्षमता ज्यादा, लोड कैरिंग कैपेसिटी इसकी ज्यादा हो जाएगी। एरिया जब बढ़ा देंगे, एरिया लेस हो रही है यहाँ पे, तो ओके, तो यहाँ पे कर देंगे, नहीं तो इसकी प्लेट की थिकनेस जो है, जो वेब की प्लेट की थिकनेस है उसको इंक्रीज करके दे देंगे। और जब इंक्रीज करेंगे तो क्या हो जाएगा, ये, ये अन-, अनइकोनॉमिकल हो जाएगा। तो अनइकोनॉमिकल हो जाएगा, ये हमारा काम नहीं है। हमको क्या करना पड़ेगा, इसकी डेप्थ चेंज करके फिर से डिजाइन कर दो, काम खत्म, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक आता है यहाँ पे डियर कि इंड स्टिफनर्स क्या होता है, इंड स्टिफनर्स। तो इंड स्टिफनर्स में डियर ये देखेंगे, इंड स्टिफनर्स में एक डायग्राम बना रहे हैं, उसके अकॉर्डिंग आप देखिए। इंड स्टिफनर्स में यहाँ पे हमने क्या लिया कि एक इस तरीके का कोई बीम लिया, यहाँ पे जब बीम लिया, अब ये क्या है, कॉलम है आपका, ये क्या है, कॉलम है आपका, कॉलम है। अब हमने जब यहाँ पे ऐसे इधर उधर लोडिंग लगना शुरू हुआ, इधर से लोडिंग लगना शुरू हुआ, तो क्या हुआ यहाँ पे, क्या हुआ, इधर से जब लोडिंग लगना शुरू हुआ तो यहाँ से ट्रांसफर होते हुए कहाँ आया लोडिंग, इधर से ट्रांसफर हुआ, इधर करके यहाँ से आया। तो जब लोडिंग आएगी तो यहाँ से कोई रिएक्शन जनरेट होगा, तो जब रिएक्शन जनरेट होगा तो वो इस तरीके से लाइक कॉलम की तरह बिहेव करेगा। ये ऊपर से लोडिंग आ रही है, ये नीचे से रिएक्शन लग रहा है, रिएक्शन are लग रहा है यहाँ से, तो रिएक्शन are लग रहा है, तो ये कैसे फेल्यूरिंग होगी इसकी, इस, इस तरीके से कुछ होगी बेंड। तो इससे बचने के लिए डियर हम क्या करते हैं, यहाँ पे इंड स्टिफनर्स प्रोवाइड कर देते हैं, इंड स्टिफनर्स प्रोवाइड कर देते हैं। तो इंड स्टिफनर्स ये हो गया हमारा। उसके बाद आता है आपका बियरिंग स्टिफनर्स। तो बियरिंग स्टिफनर्स के लिए यहाँ डियर लिखिए बियरिंग, बियरिंग स्टिफनर्स। इसके लिए डियर ये नाम से ही पता चल रहा है कि बियरिंग कैपेसिटी कम है इसकी, क्या है, बियरिंग कैपेसिटी कम है, कहाँ, अंडर the point load, जहां पे लोडिंग पड़ रही है। तो यहाँ पे डियर हमने ये देखा कि यहाँ पे एक हमने ऐसे कॉलम लिया, एक बीम लिया ऐसे, जब बीम ले लिया यहाँ डियर तो एक कॉलम भी ले लिया यहाँ, इसको कम वो कर दिया। अब यहाँ पे डियर हमने देखा कि एक हमने क्या किया, यहाँ पे पॉइंट लोड लगा दिया, यहाँ पे कुछ इस तरीके से पॉइंट लोड लगा दिया। जब पॉइंट लोड डियर हमने यहाँ लगाया पी, जब पॉइंट लोड यहाँ पी लगाया डियर, तो हमने देखा कि पॉइंट लोड के कारण क्या हो रहा है कि लोडिंग आ रही है। अब यहाँ से रिएक्शन जनरेट हो रहा है यार, तो यहाँ जब जो पॉइंट लोड पड़ रही है उसके नीचे तो कोई बियरिंग नहीं है, कोई सपोर्ट नहीं है, कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, जब हम यहाँ पे अगर सपोर्ट लगा देंगे इस तरीके से तो क्या हो जाएगा, टकल कर जाएगा ना बिल्कुल एकदम अच्छे से। तो यहीं पे हम क्या करते हैं कि अंडर पॉइंट लोड, जहाँ पे पॉइंट लोड है वहीं पे हम क्या करते हैं, एक STIFFNERS प्रोवाइड कर देते हैं। आ, क्या आपका एंगल सेक्शन का, एंगल सेक्शन क्यों यूज करते हैं, क्योंकि ये रिजिड होता है, फ्लेक्सिबिलिटी को कम करता है। ओके, तो यहाँ पे हमने देखा कि बियरिंग के लिए अंडर पॉइंट लोड में जो हमारा है उसको हमने क्या किया, यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया। तो ये हो गया आपका, ये यहाँ पे लिख लीजिए अंडर पॉइंट लोड, क्या, under point load use, use under point load. अब नेक्स्ट देखते हैं डियर, नेक्स्ट क्या आता है यहाँ पे। नेक्स्ट देखा डियर यहाँ पे हमने कि नेक्स्ट क्या आता है। नेक्स्ट के लिए देखा कि एक आपका इंटरमीडिएट भी होता है, इंटरमीडिएट। तो इंटरमीडिएट के लिए डियर देखेंगे इंटरमीडिएट स्टिफनर। तो इसके लिए डियर ये देखेंगे कि ये क्यों यूज होता है इंटरमीडिएट स्टिफनर्स। तो इंटरमीडिएट स्टिफनर्स ये होता है कि जो आपका bearing stress bearing stiffeners and आपका क्या एंड स्टिफनर्स के दोनों के बीच में प्रोवाइड होता है। तो यहाँ पे देखा डियर हमने कि आपका क्या हो रहा है, यहाँ पे एक हमने ऐसे बनाया, ये हमारा क्या है बीम है इस तरीके से, और ये क्या है हमारा कॉलम है, ये क्या है कॉलम है, ऐसे है। तो अब यहाँ पे जब लोडिंग आ रही है इधर, तो ये लोडिंग क्या हो रही है, टोटल तरफ से डिस्ट्रीब्यूट हो रही है नीचे। यहाँ पे, यहाँ पे कुछ रिएक्शन जनरेट हो रहे हैं, आर रिएक्शन जनरेट हुआ। अब यहाँ कॉन्टेक्ट एरिया है, अब यहाँ पे जहां जहां पॉइंट लोड पड़ रहा है वहां क्या है आपका बियरिंग। तो बियरिंग करने मतलब जहां जहां कॉन्टेक्ट एरिया वहां बियरिंग करने के लिए, तो बियरिंग स्टिफनर्स वहां पे लगाएंगे। अब यही एंड पे भी हो रहा है, तो कुछ एंड को भी बचाने के लिए और अंडर पॉइंट लोड भी बचाने के लिए यहाँ पे डियर हमने क्या किया, यहाँ पे कि एक ऐसे पॉइंट लोड लगा दिया, यहाँ पे point load P. Okay dear, तो यही हमने देखा यहाँ से कि क्या हो रहा है आपका कि जो आपका एंड वाला है और बियरिंग वाला है दोनों के बीच में प्रोवाइड कर रहा है क्या, इंटरमीडिएट, इंटरमीडिएट स्टिफनर्स दोनों के बीच में प्रोवाइड हो रहा है। ओके डियर, तो I hope ये आपको अच्छे समझ में आया होगा। प्लेट गर्डर हमारा खत्म हो गया। यही है प्लेट गर्डर से आपको ये चारों चीज आपको रट लेनी होगी बहुत अच्छी तरीके से। और हम आपको एक ट्रिक बताते हैं इसको लर्न करने के लिए। ट्रिक क्या है डियर, यहाँ पे इसको अगर लर्न नहीं होता है तो हम एक ट्रिक आपको प्रोवाइड करते हैं जिन बच्चों को लर्न नहीं होता। वैसे बहुत इजी वे में है, लर्न आपको आराम से हो जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे क्या करते हैं आपको कि लर्न नहीं होता है तो हमने क्या किया, एक ऐसे लाइन खींच लिया। ऐसे आप अपनी कॉपी में भी साथ साथ खींचते जाइए। अब यहाँ पे हमने नाम दिया, यहाँ पे क्या बोला, ये जो है ये यहाँ पे हमने 85 लिख दिया, 85। यहाँ पे हमने क्या लिख दिया, 200। यहाँ पे हमने क्या कर दिया, 250। और यहाँ पे हमने क्या किया, 400। ओके, ये लेमडा की वैल्यू है, ये इधर वाली ये वैल्यू। तो अब हमने देखा डियर यहाँ पे कि इधर नो नीड है, जब आपकी, अ, डी वन और टी डब्ल्यू की वैल्यू क्या है, 85 से कम है, तो क्या हो गया आपका, no need, no need stiffeners, stiffeners की कोई नीड ही नहीं है, लगाने की कोई जरूरत नहीं है, ये बिल्कुल सेफ है प्लेट गर्डर। ओके, अब यहाँ से जब हम आए, यहाँ से, यहाँ से दूसरे क्लास में गए, यहाँ देखा तो 85 से इंक्रीज हो गया, लेकिन 200 से कम है, तो कौन सा STIFFNERS यूज होगा, वर्टिकल STIFFNERS। तो यहाँ वर्टिकल STIFFNERS लिख लीजिए, हम शॉर्ट में लिख रहे हैं, हमारे पास जगह कम है, आप पूरा लिखिएगा। ओके डियर, अब यही 200 से देखा, 200 से क्या हो गया कि 200 से ज्यादा एंड क्या 200 से ज्यादा हो गया और 250 से कम। तो यहाँ हमने देखा कि जब 250 से जा-, यहाँ हो जाता है तो क्या हो जाता है, हॉरिजॉन्टल STIFFNERS, हॉरिजॉन्टल STIFFNERS। अब यही हम क्या करते हैं यहाँ के न्यूट्रल एक्सिस के अबाउट, जब 250 से 400 के बीच 250 से ज्यादा हो जाता है, डी वन और डी टू की वैल्यू 250 से ज्यादा हो जाती है, तो क्या होता है, 250 से ज्यादा हो गई, तो क्या यूज करेंगे यहाँ, vertical STIFFNERS plus horizontal STIFFNERS और at about, about neutral axis compression zone. अब यहाँ जब 400 से ज्यादा हो जाती है, ये देखा मैंने 400 से ज्यादा हो गई, तो क्या हो गया डियर यहाँ पे, रीडिजाइन, रीडिजाइन, रीडिजाइन। तो इस तरीके से आपको मैंने ट्रिक भी बता दिया, ये क्या है, ट्रिक है आपका, ये ट्रिक है, इससे आप लर्न कर सकते हो इजी वे में बहुत अच्छे से, और कंफ्यूजन नहीं होगा इसमें, क्योंकि देख रहे हो 85, 200, 200 के बाद 250, 250 के बाद 400, ऐसे पहले वर्टिकल से शुरू होता है, वर्टिकल फिर हॉरिजॉन्टल, वर्टिकल वो सबसे बड़ा वर्टिकल होता है वर्टिकल साइज में, वर्टिकल फिर हॉरिजॉन्टल, फिर दोनों को यूज कर दिया एडिशनल में, फिर रिडिजाइन हो गया। ये याद रखिएगा आप। ओके डियर, तो ये देखा हमने आज प्लेट गर्डर बिल्कुल खत्म हो गया अच्छे तरीके से, एकदम पूरा बहुत अच्छी तरीके से, हम शानदार तरीके से क्लास चली हमारी, हमने सीखा बहुत अच्छी तरीके से। और यहाँ पे क्या किया कि हमारे नंबर ऑफ क्वेश्चन भी बहुत ढेर सारे निकल के आते हैं। प्रीवियस ईयर उठा के देखिए आप, नंबर ऑफ क्वेश्चन की भरमार लगी हुई है वहां पे एकदम। तो चलिए आप रिवीजन कर लीजिएगा एक बार, और कल हम मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नेक्स्ट डिस्कशन के साथ, नेक्स्ट चैप्टर के साथ, आपको नए चैप्टर के साथ मिलेंगे। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए और रिवीजन करते रहिए, पढ़ते रहिए, नंबर आप क्वेश्चन प्रीवियस ईयर से लगाते रहिए या फिर कोई क्वेश्चन बैंक खरीद लीजिए। ओके डियर, तब तक के लिए bye bye, love you all, thank you class, bye.